बीते दिनों उत्तर प्रदेश में 2024 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को उसकी उम्मीद के अनुसार परिणाम मिलते नहीं नजर आए। ऐसे में अब 10 सीटों पर आने वाले दिनों में उपचुनाव होने हैं। इन सीटों को लेकर के तमाम तरह की तैयारियां चल रही हैं। एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी 2024 के लोकसभा चुनाव में हारी हुई सीटों को लेकर के मंथन कर रही है, तो वहीं इन 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर के भी तैयारी कर रही है। बीते दिनों राष्ट्रीय संगठन मंत्री बी एल संतोष राजधानी लखनऊ में थे। 2024 के लोकसभा चुनाव में हार के बाद राष्ट्रीय संगठन मंत्री राजधानी लखनऊ पहुंचे थे। ऐसे में इन तमाम चीज़ों को लेकर के रणनीति भी बनाई गई है। कौन से प्रत्याशी होंगे, किन चेहरों को उतारा जाएगा, ऐसी तमाम चीज़ों को इस मीटिंग के दौरान चर्चा में लाया गया है। दूसरी तरफ बात करें अगर विपक्ष की, तो एक तरफ जहां लोकसभा में इंडिया गठबंधन यानी कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी एक साथ चुनाव लड़ी थी, ऐसे में अब ये भी कयास लगाए जा रहे हैं कि इस बार के जो 10 सीटों पर उपचुनाव होना है, इसमें भी इंडिया गठबंधन साथ में चुनाव लड़ सकता है। लेकिन ऐसी उम्मीद फिलहाल अभी समाजवादी पार्टी की तरफ से कम लग रही है, क्योंकि समाजवादी पार्टी इन 10 सीटों पर फिलहाल अकेले ज़्यादा मजबूत नज़र आती है और कांग्रेस के गढ़ की अगर बात करें तो इनमें से ज़्यादातर सीटें समाजवादी पार्टी के ही प्रभाव में हैं। सीधी टक्कर की 10 सीटों पर बात करें तो समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी आमने सामने होंगे। इन 10 सीटों पर फिलहाल समाजवादी पार्टी की तरफ से अभी पत्ते नहीं खोले गए हैं, तो वहीं कांग्रेस की तरफ से भी अभी खुल करके बात नहीं रखी गई है। ऐसे में फिलहाल अभी दोनों ही पक्ष विपक्ष, भारतीय जनता पार्टी और इंडिया गठबंधन जो कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के साथ आने के बाद होगा, क्या कुछ एक दूसरे के सामने मैदान में नजर आते हैं, इस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। भारतीय जनता पार्टी इन 10 सीटों पर जीत हासिल करने के साथ डैमेज कंट्रोल करने की पूरा प्रयास करेगी, तो वहीं समाजवादी पार्टी जो कि कांग्रेस के साथ मिलकर के अगर इंडिया गठबंधन में आते हैं तो उन लोगों का प्रयास भी यही होगा कि जो लोकसभा में परिणाम आए हैं वो उपचुनाव में भी नजर आए। क्या कुछ तमाम चीज़ें हैं, इन तमाम चीज़ों को देखने का काम अभी फ़िलहाल चल रहा है। भारतीय जनता पार्टी मंथन कर रही है प्रत्याशियों पर, पूरी तरीके से पार्टी में टॉप टू बॉटम तमाम चीज़ों पर नज़र रखी जा रही, मंथन रखा जा रहा है और कहाँ कुछ क्या क्या कमियाँ हुई हैं लोकसभा चुनाव में जिसकी वजह से हार का सामना भारतीय जनता पार्टी को करना पड़ा है। उन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इन 10 सीटों पर फिलहाल भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रभारी मंत्रियों को मैदान में उतार दिया गया है। समाजवादी पार्टी की अगर बात करें तो एक एक मूवमेंट पर नज़र भारतीय जनता पार्टी के रखे हुए है। उसके बाद ही बताया जा रहा है कि जब भारतीय जनता पार्टी अपने प्रत्याशियों का ऐलान कर देगी, उसके बाद समाजवादी पार्टी भी अपने प्रत्याशियों का ऐलान कर सकती है। क्या कुछ तमाम चीज़ें होंगी, हम तमाम अपडेट्स आपको उपचुनाव से संबंधित देते रहेंगे। आज के लिए फिलहाल इतना ही। वीडियो जर्नलिस्ट दीपक राणा के साथ शुभम पांडे, News State, लखनऊ।